हर दिन फल खाने से शरीर सेहतमंद रहता है, लेकिन हर फल बराबर पोषण नहीं देता है। कुछ फल ऐसे होते हैं जो बहुत लाभदायक होते हैं और शरीर को गंभीर बीमारियों से बचाते हैं। आइए जानते हैं उन 10 फलों के बारे में जिन्हें सबसे ज्यादा हेल्दी माना जाता है। चकोतरा चकोतरा को खट्टे फलों में सबसे ज्यादा सेहतमंद माना जाता है। ये विटामिन और मिनरल्स का सबसे अच्छा स्रोत है। वजन घटाने के अलावा ये इंसुलिन का स्तर भी कम करता है। इक्यानवे लोगों पर हुई एक स्टडी में चकोतरा न खाने वालों की तुलना में लंच से पहले आधा ताज़ा चकोतरा खाने वालों के वजन में एक दशमलव तीन तक की कमी पाई गई। इसके अलावा चकोतरा कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है और गुर्दे की पथरी को रोकने में मदद करता है। अनानास अनानास को पोषण का सुपरस्टार कहा जाता है। एक कप अनानास डेली इंटेक में एक सौ इकतीस फीसदी विटामिन सी और छिहत्तर फीसदी मैंगनीज देता है। अनानास में ब्रोमेलाइन पाया जाता है जो एंटी इंफ्लेमेटरी एंजाइमों का मिश्रण होता है और प्रोटीन को पचाने की क्षमता के लिए जाना जाता है। टेस्ट ट्यूब और जानवरों पर हुई स्टडी से पता चला है कि अनानास में पाया जाने वाला ब्रोमेलाइन कैंसर और ट्यूमर को बढ़ने से रोकता है। एवोकाडो ज्यादातर फलों में कार्ब्स बहुत ज्यादा पाया जाता है, लेकिन एवोकाडो में कार्ब्स बहुत कम और हेल्दी फैट पाया जाता है। एवोकाडो में पाया जाने वाला मोनोसैचुरेटेड फैट इंफ्लेमेशन को कम करता है और दिल को सेहतमंद रखता है। एवोकाडो पोटेशियम, फाइबर और मैग्नीशियम से भरा होता है। एक पूरा एवोकाडो पोटेशियम की 28 फीसदी जरूरत को पूरा करता है। पोटेशियम की उचित मात्रा हाई ब्लड प्रेशर को कम करती है और स्ट्रोक के खतरे से बचाती है। सेब सेब सबसे लोकप्रिय और पोषण से भरपूर फलों में से एक है। इसमें उच्च मात्रा में fibre, vitamin C, potassium, vitamin K और विटामिन बी होते हैं। स्टडी से पता चलता है कि सेब में पाया जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट दिल को सेहतमंद रखता है और टाइप दो डायबिटीज, कैंसर और अल्जाइमर के खतरे को कम करता है। इसके अलावा सेब हड्डियों के घनत्व को भी बढ़ाता है। सेब में पाया जाने वाला पेक्टिन आंत में अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ाता है और पाचन और मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाता है। केला केले विटामिन, मिनरल्स और पोटेशियम से भरपूर होते हैं। हल्के कच्चे केले में पाया जाने वाला कार्ब ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है और इसे खाने से जल्दी भूख नहीं लगती है। केला पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाता है। स्टडीज में पाया गया है कि एक्सरसाइज से पहले केला खाने से शरीर को बहुत एनर्जी मिलती है। पपीता पपीता vitamin C, vitamin A, potassium और फोलेट से भरपूर बहुत ही हेल्दी फ्रूट होता है। इसमें लाइकोपिन जैसे एंटी कैंसर एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं। स्टडी से पता चलता है कि अन्य फलों और सब्जियों की तुलना में पपीता का लाइकोपिन शरीर को ज्यादा मिलता है। पपीता पाचन में भी सुधार करता है। इसके अलावा ये वजन घटाने में भी कारगर होता है। अनार अनार को भी सेहतमंद फलों में से एक माना जाता है। ग्रीन टी और रेड वाइन की तुलना में अनार में तीन गुना ज्यादा एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है।
स्टडीज में पाया गया कि अनार में पाए जाने वाला एंटी इंफ्लेमेटरी कैंसर के खतरे को कम करने में मदद करता है। तरबूज तरबूज में विटामिन ए और सी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसमें लाइकोपेन, कैरोटीनॉयड और क्यूकरबिटासिन जैसे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, जो कैंसर जैसे गंभीर बीमारियों से बचाते हैं। लाइकोपेन दिल को सेहतमंद रखता है और बढ़े हुए ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। तरबूज खाने से शरीर में कभी भी पानी की कमी नहीं होती है। ब्लूबेरी ब्लूबेरी में वो सभी जरूरी पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर के लिए जरूरी होते हैं। इनमें भरपूर मात्रा में fibre, vitamin C, vitamin K और मैंगनीज पाया जाता है। अन्य फलों की तुलना में ब्लूबेरी में एंटीऑक्सीडेंट बहुत ज्यादा होता है जो हृदय रोग, डायबिटीज और अल्जाइमर के खतरों को कम करता है। एक स्टडी में पाया गया है कि ब्लूबेरी के नियमित सेवन से शरीर में नेचुरल किलर सेल्स बढ़ते हैं, जो बॉडी को वायरल इन्फेक्शन से बचाते हैं। ब्लूबेरी खाने से याददाश्त भी तेज होती है। आम आम विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत है। इसमें घुलनशील फाइबर होते हैं जो शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। इसके अलावा आम में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो बीमारियों के खतरे को कम करते हैं।